नमस्कार आदाब मैं आनूप सोनी क्राइम पिट्रोल सतर के ब्लैक हेडलाइन अध्याई के आज के एपिसोड में आप सब का स्वागत करता हूँ बल्लू, योगी, परोल पे छूटे हो, आजाद नहीं हुए, याद रखना जिर्ज आप डरिये मत हो, अपनी आजादी का नाजाद फादा नहीं उठाएंगे 37 गारियों चोड़ी करके बेची थी तुमने शहर से अगर एक भीकार गायबुई तो फिर कभी बाहर नहीं आ पाओगे इबात पतां, मेरे पत्ती की राइड़ना, बिल्कुल टीजल एंजिन की तषिए जब तुम्हारे साथ होती हु ना तो ऐसा लगते है जिसे जैग वी मान में होड रही है जैग वी मान लेकिन क्या है कि हम ना सिर्फ इस सफर के साथ हैं और उमें बूलना नेची कि सफर बदलने से हम सफर नी बदलते हैं अच्छा, लेकिन अगर मन्जिल बदल जाए, तो रास्ते बदल जाते हैं, और अगर रास्ते बदल जाए, तो हम सब पर बदल जाते हैं विवेक, टेंशन है क्या कोई, स्ट्रेस में लग रहे हूँ, स्ट्रेस तो बहुत सारे होते हैं लाइफ में, लेकिन उस्ट्रेस से बाहर निगलने का तरीका अगर गलत होना है, लाइफ और स्ट्रेस्फुल हो जाती है, सिर्फ दो पल की खुशी के लिए, इंसान कभी-कभी, जिंदीगी भर की आफ़त पाल लेता है, इतने फिलोसिफिकल क्यों हो रहे हो, साफ साफ बताओ ना बात क्या है? Ouch! आप ये मेरे हस्बंड विवेक, कैसे हुआ ये सब? मैं और विवेक पाटी से घर लोट रहे थे, फिर अचानक से एक बाहिक आई और फिर अचानक से एक बाहिक आई और पिर अबै पागण है क्या? बागट आये से! Stupid! समझ में नियारी है, मैं क्या बोल रहा हूँ? इखल! इखल! महार निकल! अरे, कौन है? तो उन लोगों ने लूट पाट की कोई कोई शिशनी की? कौन थे वोलो? कुछ आईडिया को? सर्व.. उन में से एक ने हेलमेट पहना था और एक का चेरा ठका हुआ था बाइक कौन से थी? बाइक का नंबर देख पाई आँ? अच्छा आपने कहा कि आप किसी पार्टी से आ रहे थी किसकी पार्टी थी? विवेक के बॉस की बॉस का ना? भासकर गुप्टा वो विवेक के मैनेजर हैं और विवेक उनके दूपरवाइजर थी और जिस घर में पार्टी थी? वो घर कहां पर रहा? मॉडल टाउन आते रहना दूम लोग आते रहना दूम लोग या या शॉर शूर संबाल के जाना प्लीज तेक केरे अरे, डॉंट वरी, मैं हूँ समालने के लिए सर गाड़ी में ये मोबाइल मिला है ये फोन विवेक है? लॉकर इसका पासफ़र क्या है? मुझे नहीं पता सर सर बंसेट सर या दूर दूर तक सिसीच भी मिलने के कोई चांसेज नही है ये बॉस की घर से आ रहा था तो शायद वो वाइकरस उसे वहीं से फॉलो कर रहे होंगे और कातिलों ने लूट पाट करने के कुप क्वशश ने की और विवेक की बीवी को सही सलामत छोड़ दी कातिल विवेक का कतल करने के रादे से आय थे ये तो लग रहा है पर आईविट्मेस को इस तरह जिंदा छोड़ देना अटपटा नहीं लग रहा I mean क्या कातिलों को जरा भी खाफ नहीं था कि विवेक की बीवी उन्हें पैचान सकती है या भाई का नमर नोट कर सकती है सर विक्टिम की विंड पाइप और फूट पाइप बुरी तरह से काटी गई है चाकु इतनी सफाई से चलाया गया कि विक्टिम के अंदा इस्पॉट डेथ हो गई होगी विवेक के साथ जो हुआ बहुत बुरा हुआ लेकिन काम किसी के लिए नहीं रुखता तपन, विवेक के सारे क्लायंट्स अब तुम संभालोगे आकाष को अपने साथ रखो विवेक के क्लायंट्स की सारी डिटेल्स आकाष के पास है जी सर आकाष, अब से तुम तपन को रिपोर्ट करोगे अब हीस्या बॉस जी सर इस्क्यूज में, सेल. हेलो? तरुन मुझे बहुत डर लग रहा है. अगर तुम्हारे और मेरे रिलेशन के बार में पुलिस को सारा सभी पता चल गया ना? तुम्हें सच में किसी को भी मू दिखाने लाइक नी रह जाओंगी. हम दोनों के लिए बेटा रहेगा कि तुम मुझे कॉली मत करा हो अगरे. क्या? तरुन मेरी बात सुनो पहले. हाँ, तरुन! नहीं सर, कोई ओकेशन नहीं था. बस एक कैशुल सा गेट टोगेदर था. तो विवेक और उसकी वाइफ डिनर पे आ गए थे. विवेक की मौश से किसको फादा हुआ होगा? हमारा तो नुकसान ही हुआ है, सर. मतला? एक Efficient Supervisor खो दिया हमें. कंपनी को सबसे जादा बिजनेस पहीला के देता था. इस साल हमारी कंपनी का टर्नोवर धेर गुना बढ़ गया है. कंपनी के 40% से भी ज़्यादा क्लाइंट्स विवेक लेकर आया है. तैंक यू सर. गड़ जाब. सर, विवेक एक बहुत ही सुल्जावा इंसान था. उसके साथ और उसके आसपास काम करने वाले सभी उससे बहुत खोश रहते थे. मैं मैं पिछली एक साल से विवेक सर को सेष्ट कर रहा था. फिर तो विवेक के दोस्त और दुश्मन सबको अच्छे से जानते होगे तुम? सर, ओफिस है यहां सब कुलिफ्स होते हैं. दोस्त चा दुश्मन नहीं होते हैं. दुश्मन ना से लेकरन कम्पिटेटर था होते हैं न? तुम और विवेक एक ही पोस्पर थे. तो कम्पिटेशन तो रहता होगा. और एक दूसरे से आगे निकलने के कोशिश भी होती होगी. हाँ सर, पर हेल्धी कम्पिटेशन था सर. इसी से इनसान की ग्रोथ होती है. जो के तुमारी हुई तपान? क्योंकि विवेक के जाने के बाद उसके सारे क्लाइंट तुम्हें मिल गए. राइट? राइट मैम. तपान को फाइदा तो हुआ है. तो तुम ये क्या रहे हो कि विवेक के मुर्डर के पीछे तपान का हाथ है? नहीं मैम, मैम मैं ऐसा नहीं कह रहा. सर, मुझे नहीं लगता कि विवेक के मुर्डर का कनेक्शन उसकी प्रोफेशनल लाइफ से जुड़ा होगा. तो क्या परसनल लाइफ से जुड़ा? आप तो विवेक की परसनल लाइफ के बाएर में काफे कुछ जानते होंगे. विवेक का अपनी वाइफ के साथ रेलेशनी कैसा था? I mean, दोनों में से किसी का कोई अफेर? नहीं सर, मुझे इसा नहीं लगता. ना चाहते हुए कि तुम्हारे पास के जाचा दावता हूँ. The number you have called is currently not reachable. The number you have called is currently not reachable to the देखो हर जगे के कुछ राज होते हैं चाहे वो घर हो या कमपनी वो राज खुल जाए तो नुकसान सबका हो सकता है निश्वरपाद बंगजम श्री रामचंद कृपाल भजमन हरनों भॉबेदारनों नमकंदों लोचन कंज मुखर कंजी पुदा कंजारनों कंदर बगड़ित संतरनों महिम देशंदरन पड़पीदमानों तड़ी तरुस नौम जनक सावरनों पंदीन बंगुदेशनानों देपिनेशनानों लो प्रसाद लो देन अच्छा रहे है पस पंदी जी पूजा ही करते रहो तो नौकरी तो होती नहीं तुमसे कुकर की तीन सीटीया लगने पर गैस बन कर देना कम से कम इतना तो कर सकते हो ना मैं काम पे जा रही हो तो मैंने भासकर के घर से लेका क्राइम से लेका जितने भी सिसरिवे फोटेज है और सभी को खंगाले बंजारा क्रॉसिंग के पास लगे सिल्सेटिव ए फूटेज में एक बाइक स्पोट हुई है यह विवेक की कार है और यह वो बाइक है जो इसे फॉलो कर रही है वसके यही फूटेज मैंने विवेक की वाई श्वेता को भी दिखाई यही श्वेता हाँ मैम गेख, यही थी वो बाइक, और यह दोनों वही हैं लेकिन यह फुटाई बिल्कुल क्लियर नहीं है, ना तो बाइक का नंबर ना दरा आ रहा है और ना ही बाइक सवार की शकल लेकिन फिर भी सर्श्विता काफी दावे के साथ क्या रही है कि यही वो किलर है और सब विवेक का फोन अनलॉक हो गया है, मैंने चेक भी किया है विवेक एक प्रथा नाम की औरत के साथ काफी टाच में था दोनों के बीच में ओपन मेसेजिंग होते थी और सब मेसेज को पढ़के लग रहा है कि इन दोनों के बीच में अफैर था कौना ये प्रथा? सब विवेक की कलिक तरुन की वाईफ है मैसेजिंग प्रफाइल पे तरुन के साथ प्रथा की फोटो भी है इस लिहा से तरुन और विवेक की बीवी श्वेता इन दोनों का मोटिप स्टॉंग लगता लेकिन सब हैरान करने वारी बात ये है कि विवेक की बीवी श्वेता और तरुन भी फोटों पर काफी टच में थे श्वेता से मिलकर आ रहे हो ना? एक तरफ विवेक की बीवी श्वेता और तरुन का आपस पर फोन भे टच में होना ये खिच्डी कोई समझ में आ रहे है और साथ एक तरफ ये बाईकर बढ़ता है ये बाईकर्स स्पारी किलर्स होंगे जो तरुन या श्वेता से कनेक्टेड हो सकने है इन दोनों की background अच्छे तरह से खंगालू और तरुन की बीबी से मेलू देखो आप वो क्या बोलती है ओके सब ये क्या थोड़ी आर धार लगा मक्खन के तरह कटना चाहिए मुरगा सर मेरे और विवेक के भी जैसा कोई रिष्टा नहीं है जैसा आपको लग रहा है एडम ये मुबाइल फॉन विवेक का है आपकी विवेक के साथ जो भी बातचीत होती इतना वो सारे मेसेजेज इसमे है कुछ पढ़के सुनाओ आप आपकी यादास ताजा हो जाएगी विवेक लिखता है रथा तुम मेगनेट हो तुम्हें देखता हूँ तो बस ऐसा लगता है कि तुम्हारे पास आजाओ आगे आप लिखती है ओ विवेक हमारी अगली मुलाकात कब होगी और आगे पढ़ो यतना काफी है सर मैं एक शादिश उदा औरत हूँ मैं अपने पती को कोई धोका नहीं दे रहे थी तो क्या पती पतनी दोनों ने मिलकर विवेक को ट्रैप किया था सरी कैसी बाते कर रहें आप हमारा विवेक के मर्डर से कुछ लेना देना नहीं है लेना देना है या नहीं वो तो हम पता लगा लेंगे लेकिन एक बात याद रखना अगर मुझे पता चला कि आपको जानती थी और चुप रही तो बात में बोलने का मौका नहीं मिलेगा सर अब को जो करना है अब करिये लेकिन मैंने कुछ नहीं किया है जी योगी भाईया आज जी भार के करलो याशी मताओ किसके साथ मनां होगे दिमाली अकड, बकड, बंबे, भो, असी, नभे, पूरे तो आज, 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 आज आज, आज, हाँ, आज, आज, आ जम बडे, हाँ योगी भाईया, सी उ लेटर अब लेटर मत रहाराम चाहिए अरे बस तुमको बड़ी परशानी हो रही है चलो तेरे नाम के है? चंदा अरे नहीं में जाने दिना, सुना तुझ मेरा नाम बता है क्या है? नाम भी पता और काम भी पता है चोर है ना तु गाडी चोर अज तुझे क्या लगता है कि तुझे यह ना चोर नहीं, पुलिस वाले आएंगे हो? पुलिस वाले जी आते है इदर पर मज़े करके चले जाते है साले और पैसे भी नहीं जिते कमीने कौन आयता पता ना? बात करने का अलग से चार्ज लगेग वह तुझे लालची लड़किया है लेकिन लालची लड़किया ना मुझे बेद बसंद तरुन पुलिस ने तुम्हारी बीवी से पूछताच की उन्हें शक्तो नहीं हो रहा है सारुने शक्तो है पर पतानों ने कुछ बताया नहीं साल लेकिन इश्वैता सरी विवेक की बीवी बहुत परिशान कर रही है सार इसको हेंडल करना मुझकी लो रहे मैं क्या तो हेंडल करो हमरे रास पॉलिस को मालूम नहीं पढ़ने चाहिए विवेक की परसनल और प्रफेशनल लाइफ के कई ऐसे रास थे जो उसके मर्डर की वजह नजर आ रहाए थे सब सच इस तरह से विवेक का मर्डर हुआ था एक मेना पहले ठीक उसी तरह से सुपेला में भी एक मर्डर हुआ था इस मर्डर की मर्डर सुपरेंडी भी सेम थी विक्टिम का गला स्लेट किया गया था और विवेक की तरह इसकी लाश में गाड़ी के पास ही मिले थी था कौन यह बंदा? सिन नागेश क्रिमिनल लोयर था सच और जूट में जीत किसकी होते पता है विने जी कुछी नहीं उसकी जिसके पास अच्छा वकील होता है तुभार भाई के खिलाफ स्ट्रॉंग केस है दो-दो आई विटनेसिस हैं जिन्होंने उससे मर्डर करते हुए देखा है सर इसलिए तो आपके पास आए हैं आप ही कोई रास्ता दिखला ही सर खरीद ने पड़ें गवाओं को उसके लिए पैसे लगेंगे अजमानत के लिए एक लाग अलग से सर रखम थोड़ी कम हो जाती तो मौल भाव करना है तो सबसे मरी दो गली छोड़ गे आप नाराज मत हो नागेश जी पैसों का इंतराम हो जाएगा बस आप किसी भी तरह से मेरे भाई को छोड़वा दीजे समझो बजगिया अब कल तक एडवांज में दीजे तो तुम्हें लगता है किस वकील नागेश और विवेक के मर्डर का आपस में कोई कनेक्शन हो सकता है सब कम सब कातिल तो सेम ही हो सकता है क्या फिर दो अलग अलग लोगों ने एक ही बंदे को सुपारी दियो पासना पता चला लड़की का जाने दीजिए ना अपनी ही बेटी का मामला है आप कुछ करोगे तो हमारी ही बेहिजती होगी वकील को सलाद होगे तुम नाम बोलो बिरजू रसाली में रहता है पैर की जूती को सर पे बांदना चाहती है तुमारी बेटी लिसेंज का दिये तुम्दे पैर चुप कर तो आपका दिखाएंगे तुझे तेरी अम मेरी बेटी ब डॉरे डालता हैं तुझे सिंदगी बार जेल में सराएंगे हम पापा इसकी कोई गर दी नहीं है जोड़के तुम दोलो की है चादी करना चाहते हैं तुम दोलो ये तो सबेगा जिंदगी बार जेल में मर्डर केस वे तुझे तुझे ने बार में सोच के रखा है में पाइसको चोड़ दीजे फ्लेश बटो सर नागेश रकतरा का बाव अली था कानून को भी जानता था और गैर कानूनी काम करने वालों को भी सर नागेश का मोबाइल हमें उसकी कार में मिला था जब हमने मोबाइल चेक किया तो पता चला कि आखरी कोल उसने अपनी वीवी उपासना को किया था इसके बाद हम उसके घर पहुंचे साप मेरे पती का कातिल घर पर ही है इसीने मरवाया है मेरे पती को खा गई है अपने बाप को ये ताकि इसका और इसके आशिक बिर्जू का रास्ता साफ हो जाए ये बिर्जू कोन है और कहां मिलेगा इस बिर्जू को कोई तस्वीर आपके पास जीसन ये रहासर इस बिर्जू के पास नागेश को मानने का माटिक तो है पर ये विवेक को क्यों मारेगा इस बिर्जू के कोई हिस्ट्री? नहीं, सर ऐसा तो कुछ नहीं है फिर बिर्जू का विवेक से क्या तालुक हो सकता है? तरुम, तुम मुझसे इस तरह से पला नहीं जड़ सकते है तुम्हें अंदाजा नहीं है कि मेरी क्या हालत है इस समय शोयता हम सिर्फ मजए के लिए मिलते थे मैंने कोई ठेका नहीं ले रखा तुम्हारा फ्लीज मुझे फोन करना बंद करो अच्छा अब भाग रहे हो तुम देखो तरुम अकर मुझे इस तरह से वोट करते रहना तुम तो मैं तुम्हें फसात हूँ की समझे तू तुम मुझे ब्लेकमिल कर रही हो हाँ कर रही हो ब्लेकमिल हलो हलो यह विवेक है हमें लगता है इसका मडर आपके पती से कनेक्टेड है क्या आप इनमें से किसी को जानती है नहीं मैं इनमें से किसी को नहीं जानती नहीं मैं भी नहीं जानती आप इनमें से किसी को जानती है नहीं मैं इनमें से किसी को नहीं जानती बस बस अच्छा सुनो स्कूल से पुष्प को लेते हुए जाना ठीक है और पुरे टाइम पूजा पार्ट में मत लगे रहना मुझे दो फेशियल करने हैं टाइम लगेगा तो घर में जाके चावल चड़ा देना ठीक है? ठीक है दीदी इतना प्रेशर ठीक है? दीदी मैं एक लिए गरम पानी लेकर आदू दूँ क्या देख रहे था? उचनी बस है ऐसे? तो शर्मा ही है मत बोलिये न अच्छी लगी मैं आपको बहुत तो उस बुड़िया को इस घर से बहार निकाल के फैक दो और मुझे यह अपने साथ रख लो क्या? क्या बोल रहे हैं तो? सही तो बोल रहे हूँ क्या हुआ? कुछ नहीं दीदी? साहब थिसल रहे थे मैंनों उने सम्हाल लिया सब विक्टिम का नम संजीव सिनहा है और यह इनके फादर है सही इस केस में भी सेम पैटन मालूम होता है विवेक और नागेश के तरह यह देखे और से यहां पास ही में इधर बाइक के टाइर के निशान है मतलब नागेश और विवेक की तरह यह संजीव का भी गला काटकर माड़ किया गया कैसी दुस्मनी सार अच्छा बहला लड़का था मेरा बेटा संजीव अभी अभी उसकी टील इंदस्ट्री में, उतकी नोगs में लगए थे तीन कतल हुए और यह तीन कतल है सुअफत हुए जिस वक्त्त वीक्टिमस अपनी सुआ अपनी इपनी कार में थे लटकर इन तीन हो मर्डर्र का आपस में क्या कनेक्शन हो सकता है से एक कनेक्शन है इसああ धियर टील इंडस्टीर का विवेक शर्मा और कि ए दोन स्टील इंडस्टीर से जुड़े हुए थे वेकलें नाग Brenda बिर्जू उसका कुछ पता चला जिसे नागेश ने सब के सामने दलील किया था जी नहीं सर्, साहू बता रहे थे कि नागेश की मॉर्डर के बाद से ये बिर्जू हवा हो गया है स्टील सिटी में हुई इन तीन हद्याओं ने शेहर का महौल बिगार दिया था और आनन फानन में पुलिस ने इलाके के सभी हिस्ट्री शीटर्स को उठा कर अंदर कर दिया लेकिन इतना सब करने के बावजूद ये हद्याएं थम नहीं रही थी सहिस आदमी का नाम देबा शीश यहां पासी में एक छोटा सा धाबा चलाता इसके मॉडर की भी मॉडर सा प्रेंडी सेम ही लग रही है बाकि जितने भी कतल हुए वो सब के सब आपर क्लास के थे और कतल तब हुए जब वो लोग कार में थे लेकिन ये एक छोटे से डाबे का आदमी इसके कतल का उन तीनों कतल से वाके कोई कनेक्शन है या हमें गुमरा करने के कुछ आल है सक्किलर का माइंड समझ में नहीं आ रहा है समझना पड़ेगा एक के बाद एक ये चौथा कतल अब बिर्जू अभी तक हमारे हाथ ने लगा अब क्या करेंगे योगी भाईया मडर केस में फस गए तो बहुत लंबा जाएंगे तुम पर रजान हो तो हमने सूच लिए है क्या करना है सब अपने ख़बियों से पता चला है कि विवेक की मौत की एक हफते पहले विवेक और तपन के वीच में काफी गर्मा गर्मी हुई थी यकिन ये बात हमें स्टाफ में से किसी ने ने बताई और ना ही बास बास करने जगड़े की वज़े पाता चली यह सार यह विवे की पफॉर्मेंस तपन के पर्फॉर्मेंस से जाधा बैस्ट थी पिछले दो साल से विवे को best performer of the year का अवड़ भी मिल रहा था मतलब बैस्ट के जाने के बाद जो बचा वही बैस्ट उठा इस तपन को सर मेरा भिवेक के मडर से कोई लेना देना नहीं है तेख सिधी तरह बोल दे वाना उंगली नहीं पूरा हाथ टेड़ा करूगा सर थी मुझे उससे जलन सर बड़ी मुश्किल से मैं अपना टार्गेट पुरा करता था और विवेक सर रहर बार टार्गेट का डेवल सील करके Avengers करें की अपने को देता था वम दोनों स्वेम लेवल के थे सर लेकिन सेलरी सर सेलरी उसको जादा मिलती थी इंसेंटिव सर वो भी सो जादा मिलता था और ऑफिस से सबी लोगों की वहाँ वही भी उसे ही मिलती थी Thank you sir इसलिए सुपारी दे दी उसकी पटा जी उसको रास्ते से सर मैंने उसको नहीं मरवाया है अच्छा सर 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 मैंने किसे को नहीं मरवाया है सर सथुने सर विवेक अपनी मौत का जिम्मेदार खुद है, सर क्या सर? सर, मैं अंडर परफॉर्म करता था विवेक से लेकिन मैं उसकी तरह कलिक की बीवियो पर गंदी नजर नहीं डालता था, सर तरुन की बीवियो की बात कर रहे? नहीं सर, आकाश और उसकी बीवियो की अकाश सर, विवेक का सिटन सर, उसके बारे में विवेक ने कुछ कहा था सर, जिससे अकाश आगो वोला हो गया जुबान संभाल के विवेक सर, मेरी बीवी को लेकर दुबार ऐसी बात कही, तो मुझसे बुरा को ही नहीं होगा अकाश, रिलाक्स, अगर तुम्हें भज़न नहीं आया, तो मैं इस बारे में दुबारा बात नहीं करूँ लेकिन घर पर आराम से जाके सोचना देख, अगर ये कहानी तुने अभी भी पकाई है न, तो याद रखना, इसी कमरे में तो जिरोस्ट करूँगा सर, मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ सर, आप चाहे तो अकाश से कन्फरंट कर सकते हैं सर, क्यों लाएं आप लोग मुझे यहाँ पर, पार्चे रो रहा हूँ मैं यहाँ तो अपन ने हमें सब बता दिया, आप जूट बोलने का कोई फायदा नहीं, बोलो, क्या हुआ था तुमारे और विवेक के बीच में सेल्स की जौब ना बहुत स्ट्रेस्फुल होती है ना क्लाइंट कुछ रहता है, ना गर में बीवी कुछ रहती है सब को कंप्लींट्स है, क्यों? जी सर, शादी के कुछ साल के बाद ऐसा तो आम है गर्स ओफ रूटीन यूनो, मुझे समझ में नहीं आता जब इंसान रोज एक ही सबजी खागा आगे बोर हो जाता है तो एक ही पार्टनर से बोर कैसे नहीं हो गए लिगन सर, अब पार्टनर्स को थोड़ीने सबजी की तरह बदल सकते है बदल सकते है कभी-कभी हम करते है मैं, बासकर सर, तरुन हम लोग एक दूसरे के पार्टनर्स के साथ यूनो वाइख सकाष, इफ यू वांट, यू वांट, यू जो जोई आज जोई आज सर वो सर विवेक सर मुझे वाइख स्वाइपिं के लिए बोल रह थी वाइख सर पे? जी मैं पपना और विवेक ने हमें जब बताया क्या वा सच है? जी सर लेकिन सर हमने हमने जो भी क्या वह आपसी सहमेति से किया किसी तीसरे को क्या प्रव्लम हो सकती थी? सर सबका कुछ ना कुछ स्ट्रेस बस्टर होता है यह हमारा स्ट्रेस बस्टर है जी और हमने कोई क्राइम नहीं किया है आप अपने घर की चार दिवारी के अंदर क्या करते हैं? उससे हमारा कोई सरोकार नहीं पर जब कोई क्राइम होता है ना तो नजी बात नहीं रह जाती वाइफ स्वैपिंग पत्नियों की अदला बदली इजददार और अमीर कहे जाने वाले लोगों के बीच मनुरंजन के नाम पर खेले जाने वाले इस खेलने क्या इतना घातक रूप ले लिया था या फिर तपन और विवेक की बीच की दुश्मनी विवेक की मौत की जिम्मेदार थी या फिर विवेक की हद्या के पीछे कोई और ही मकसद था लहाजा पुलिस ने बिर्जू को धून निकालने में कोई कसर नहीं छोड़ी और आखिरकार उसको पकड़ लिया गया बोल बोल तुने तीनों मर्डर्स क्यों की अपने पार्टर का नाम बोल साब मैंने कोई मर्डर नहीं किया साब तब फिर बिल में के छुपा बैठा था साब मैं डर गया था साब अरचना से प्यार करता था पर उसके पापा नागेश ने मुझे मर्डर में फसाने की धंकी दी थी ये तो सबी अगा जिंदेगी पर जियल में मॉर्डर केस में यार और जान में ने जान को चुनना सब और मैं भाग जाग यांसा tem तुने जान को चुन, Salad, तुने जान लेना चुना पहले नागेश, फिर भिवेख, और उसके बास संजीव बॉल बोल तुने तीनों मदर्स क्योंकी, बोल, अपने पार्टन का नाम बोल साथ, जिन जिन का नाम आप ले रहे हो साथ, मैंने उनके नाम तक नहीं सुने मेरे कसूर सुरी पेतना है साथ, मैं दूसरी जात कहूं इसलिए आप लोग मुझे पजा रहे हो साथ देख, सीधी तरह बोल देख, वना सड़ेगा यहां पर बोल, मारे पार्टन का ना बोल, सार बोल, बोल, अजिए सार, पेरोल पे जो दो हिस्ट्री फिटर आये हैं, योगी और बल्लू, उन दोनों के हमने बहुत तुड़ाएके तो उन दोनों ने कुछ अलगी इनफोर्मिशन दिये, क्यासी इनफोर्मिशन? साब, हम अकसर एक धंदे वाली के पास में जाते हैं, अभी कुछ दिन पहले जब हम उसके पास गए थे तो उसने हमें यह बताया था पतार शहर में जो कांड हो रहे हैं, कौन कर रहा है? कौन कर रहा है? अरे भाई, पुलिस वाला? मेरा रेगुलर कस्टमर है लेकिन साब उसने हमें यह नहीं बताया कि यह पुलिस वाला कौन है जोड तो ने बोले अरे नहीं साब, हमें मरना है कि आप लोगों को यहातों से? साब, एक तम सच मेंगे जड़, वो धन्देवले का नाम और अड्रेस बोल साब, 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 एक मिनिट, साब आपसे कुछ जरूरी बात करनी है पूरे इलाके में शेह नहीं बनी घूमती है, मेरे सामने भीगी बिली बन जाती है साब, थोड़ा तो रहम कर दो हम पर, एक बार मेरी बात सुन लो तू मत बोल, उसे भेच, उससे बात करूँगा, चल जा साब, एक बार मेरी बात सुन लो साब, चंदा का नंबर बंग है, उस कपिम बता रहा है कि वो गोवा गई है लेकि उससे यह नहीं पता कि वो गोवा में कहा है तो यह योगी और बलू, हमें गोड़ी तो नहीं दे रहे हमें चंदा के जरीए किसी पुलिस वाले के चकर में जा रहे है मुझे नहीं लगता से, क्योंकि जब चौथा मुडर हुआ था तो यह योगी और बलू हमारी कस्टडी में थे अगर यह दोनों सच बोलने है तो फिर यह जाना जरूरी है कि वो कौन सा पुलिस वाला है कि यह सारे मुडर कर रहा सब मसला यह है कि अगर यह सच है तो हमें एक पुलिस वाले पर आक्शन लेना होगा कोई मसला नहीं कानूम की नजर में सब बराबर है चाहे वो पुलिस वाला हो यह आम आत्मी लेकिन पहले यह कन्फर्म करना जरूरी है कि इन सारे कतल के पीछे क्या वाकिए क्यों पुलिस वाला है दास अरे रुको रुको चावी दो हमको गारी हम लेख जाए सर हमें इंफर्मेशन मिली है यह जो भी हमारे डपार्टमेंट से ही है तुम उन दो गुंडों की बात का यकेन कर रहे हो फिर भी अगर थोड़ी दर के लिए तुमारी बात मान भी लेते हैं तो मुझे यह बताओ कि ऐसा कौन सा पुलिस वाला होगा जो ऐसा करेगा यह ऐसा करवाएगा सर अभी यकीन से कुछ भी कहना मुश्किल है लेकिन जेतने भी मर्डर्ज हुए हैं उनके तार आपस में जोड़नी रहे तुम मुझे यह बताओ तुम करना कह चाते हैं सर मैंने पाचो क्राइम सीन के डंब डेटा निकाल कर स्टड़ी किये मेरे हाथ में एक नंबर लगा है जो इन पाचो क्राइम सीन पर मवजूद था किसका नंबर है? किसका नंबर है? किसका नंबर अंबर मिठाई लीजे, बहुत खुशी का मुका है क्या बात है? मेरे पती की नौकरी दुबारा लग गई है अची बाते बधाई हो अरे साफ, आप लोग लीजे, मिठाई लीजे क्या बात है अपने गिरफतारी खुशी में मिठाई बात रही हो तुम मेरे गिरफतारी? ये क्या बोल रहा है आप? 444-5476-85 ये नमबर तुम्हारा है? हाँ, ये नमबर तो मेरा है, पर मेरे पती इस्तमाल करते है पती इस्तमाल करते है? हाँ, मेरे पती मुकुन कुमार जी अले मुकुन, सुस्पेंशन ज़ा दोगे तुमारा? जी वो अनन्द सर के साथ हाथसा होने के पहले में मेरा सस्पेंशन दद कर दिया था चले अब लोग गलत इद्जाम लगा रहे हों मच्वर कोई सुबूत है बहुत सुबूत है और एक गवा भी है गवा? हाँ गवा चंदा जी साब आपका यह आदमी है जो मर्डर करता है तुझे कैसे पता चंदा? मैंने उसके कपड़े में कई बार खुन के धबबे देखे थे और एक बार उसके पास चाकू भी देखा थे यह मास सोचना कर तो पोलिस वाला है तो हम रहम करेंगे अब तो बोलेगा यह हम शुरू हो जाए तुमने हाथ दो यह अरे क्या कर रहा यह बेचा फे राम यह क्या लाके रख दिया? यह मासा हारी खाना हमने तो शाका हारी खाना मंगाया था ना? मैंने कितनी बार बोला आपसे किसी शाका हारी ओडल में लेके जलो देवाशीस ने मांस हमारी टेवल पर रखकर हमारा धर्म रस्ट करने की कोशिश की थी इसलिए हमने उसे मौत की नीज सुला दिया है पागल हो क्या? पागल हो गये तुम हाँ? कैसी बाइक चलता है? सब आप और तुने अपने सीनियर अनंद कुमार को कुमा रा था? उनों ने ते तुमारी सस्पेंशन रत की थी कमीना था हो उसी की वज़े से तो ये सारे कांड हुए उसकी जाट के लोग हमसे जुपकर प्रणाम करते हैं लेकिन वो इस पुलिस टेशन में हमारा सीनियर बन बैटा था बहुत होकुम चलाता था हम पर डिपार्टमेंट के लाओ घर की भी काम हमसे करवाता था उसके टॉर्चर से तंग आकर हमने उसे वहाँ पहुचा दिया जहां पर वो रहने के लायक है क्या बेगाड़ा था कारवालों ने तेरा? एक दिन बाइक से मैं अपनी पद्नी रादिगा से साथ जा रहा था एक कारवाले ने ठोक दिया गलती उसकी थी चोट हमें लगी थी लेकिन वो हम पर रॉप जाड रहा था उसकी पहुच बहुत उपर तक थी उसने डिपार्टमेंट में हमारी शिकायत कर दी हमारी तरह जाती के वज़े से बहुत परेशान हुआ है इसलिए वो हमारा साथ दे रहा था उसे यखीन था कि हम कभी पकड़े नहीं जाएंगे अपनी जाती या धर्म के प्रती लगाव रखना कोई गलत बात नहीं है मुकंद के अपराद ने उन पांचों पेड़ितों की पत्नियों की जिन्दगी को तबाह कर दिया था और सबसे बड़ी चोड़ तो मुकंद ने अपनी पत्नी राधिका को पहुँचाई थी राधिका को उप तक यखीन ही नहीं हो पारा है कि उसके पती ने पांच लोगों की हत्या की है आज राधिका की जिन्दगी मानो एक मजधार में आकर खड़ी है एक हत्यारे की पत्नी होने का दाग उस पर लगा है और वो अच्छी तरह से जानती है कि उसकी और उसकी बच्ची की आने वाली जिन्दगी पर इसका कितना गहरा असर होगा अब मैं आनूप सोनी आप से विदा लेता हूँ फिर मलाकात होगी Crime Patrol सतर्क के Black Headlines अध्याय में एक और नए केस के साथ और याद रखें Crime और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं सतर्क रहें सुरक्षित रहें जेह